मैं नोटिस कर रहा हूँ यार कि आजकल जो नए Graphics card जो खरीद रहे हैं बंदे लोग, वो नए Graphics card के जितने इंक्वायरीज आ रही है उनके और, और उतने ही सेम रेशियो या उतने ही सेम इंक्वायरीज बोल सकते हैं कि second hand graphics card के भी मार्केट में काफ़ी इंक्वायरीज आ रहे हैं, काफ़ी लोग परचेज भी कर रहे हैं, काफ़ी लोग बाई भी कर रहे हैं, ठीक है। तो इसीलिए आज मैं लोग आप लोग के लिए फिर से मैं लेके आया हूँ डील्स जो second hand graphics card है और कुछ एक दो PC parts अलग अलग है। आप लोग अच्छी डील मुझे जो जो मुझे ठीक अच्छा अच्छा लगा डील मैं वही आप लोग के लिए डील लेके आया हूँ हमेशा की तरह। और दोस्तों मैं आ, अभी क्या है मैं देख रहा हूँ कि <clears throat> मार्केट में भी second hand graphics card बहुत सारे बिक रहे हैं, ठीक है। तो मैं आप लोग से आ, मतलब मैं आप लोगों को बताऊंगा कि मतलब कुछ कुछ आप लोग Graphics card अगर खरीद रहे हैं तो क्या क्या चीज़ आप लोग को ध्यान रखना चाहिए graphic second hand graphics card में, क्योंकि सबसे क्योंकि सब क्योंकि अभी मतलब अभी इसलिए बोल रहा हूँ कि अभी सबसे ज़्यादा अभी मतलब मार्केट में यार पूरा मतलब मतलब ये माइनिंग कार्ड्स के पूरे फ्लड मतलब मतलब भरे पड़े हैं माइनिंग कार्ड्स अभी, ठीक है। तो माइनिंग कार्ड्स देखो कोई कोई लोग जो माइनर लोग होते हैं जो माइनिंग करते हैं बहुत अच्छे से बहुत अच्छे बहुत अच्छे से माइन करते हैं, बहुत अच्छे कंडीशन में रखते हैं, बहुत अच्छे रूम में रखते हैं, बहुत बहुत क्लीन तरीके से रखते हैं। कोई कोई लोग माइनर लोग इतना ध्यान नहीं रखते, मतलब इतना क्लीन नहीं रखते हैं, तो कुछ कुछ में फ़र्क पड़ता है, ठीक है। तो एक्चुअली क्या होता है कभी कभी कोई कोई Graphics card इतना अच्छे मतलब कंडीशन ख़राब हो जाते हैं माइनिंग करने के बाद। तो मतलब ये नहीं बोल रहा कि माइनिंग कार्ड ख़राब होता है, वो माइनिंग करते करते कंडीशन ख़राब हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल किस तरह से देखिए, कोई कोई कार्ड में देखना आप हमेशा जब आप सेकंड कार्ड खरीदेंगे आजकल ना, तो दो तीन चीज़ हमेशा चेक कर लेना। सबसे पहले कि ये है कि उसमें देख लेना कि रस्ट ज़्यादा ना लगा हो, जंग वंग ना ज़्यादा ना लगा हो, क्योंकि जब कार्ड्स बाहर जब माइन होते हैं तो बाहर मतलब धूल वूल पड़ता है, इस टाइप का कुछ होता है, खुले में रहता है, इस टाइप की चीज़ मतलब बहुत सारे कंडीशन में मतलब कि उसमें जंग बहुत जल्दी लग जाते हैं, ठीक है। तो कार्ड्स आप हमेशा देखना कार्ड्स के पोर्ट्स वोर्ट्स में ऐसे ऐसे जगह जहाँ पर ports H D M I port हो गया आपका या डी पी पोर्ट हो गया, इस टाइप के पोर्ट्स को जंग वंग ना लगाओ उसके अंदर, वो सब भी देख लेना कि आपको बाद में फ्यूचर में मतलब क्या होता है कि चांसेस काफ़ी होते हैं कि आप आपकी वारंटी इससे अवॉइड हो जाती है, मतलब आपका वारंटी खत्म ही हो जाएगा, सर्विस सेंटर वाला एक्सेप्ट नहीं करेगा, ठीक है। एक तो ये इस टाइप के इस टाइप का एक पॉइंट थोड़ा याद या थोड़ा ध्यान रखिएगा जब आप second hand graphics card खरीद रहे हैं आजकल, ठीक है। सेकंड पॉइंट ये होगा कि जैसे मान लीजिए आपको कार्ड जब कार्ड खरीद रहे हैं ना, तो आप हमेशा जो उसका स्टिकर होता है, स्टिक Graphics card के ऊपर देखना हमेशा पीछे पीछे साइड में बैक प्लेट बैक प्लेट में पीछे साइड में मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ। पीछे साइड में यहाँ पर एक स्टिकर लगा होता है, स्टिकर, ठीक है, जहाँ पर सीरियल नंबर लगा होता है, सीरियल नंबर आपको दिख पा रहा है पता नहीं, जो भी हो, आप सीरियल यहाँ पर देखो स्टिकर लगा होता है, ठीक है, यहाँ पर सीरियल नंबर लगा होगा, ठीक है, सीरियल नंबर स्टिकर का चिपका रहता है। तो वहाँ पर वो सीरियल नंबर मतलब वो अगर कोई मतलब मिट ना मिट ना गया हो, उड़ ना गया हो या स्टिकर निकल ना गया हो, वो सब ध्यान रखना। स्टिकर कभी स्टिकर से जो कभी कभी क्या होता है, जो उसका जो सीरियल नंबर लिखा होता है ना वो मिट मिट जाता है, ठीक है, मिट जाता है। वो कैसे मिटता है वो तो मुझे इतना श्योर नहीं हूँ, मैं भी गारंटी नहीं दे सकता क्या रीज़न जो भी हो, बस अब मिट जाता है। तो आप हमेशा ये भी ध्यान रखना कि स्टिकर में सीरियल नंबर अब अभी है कि नहीं। और ये आजकल ये खासकर होता है <laughs> ये सीरियल नंबर मिटता है खासकर आपका गैलेक्सी कार्ड में और गीगाबाइट का कार्ड में, ठीक है ना, दोनों जी से नाम शुरू है, क्योंकि आ, मेरे काफ़ी बंदे लोग का गैल जो स्टिकर जो स्टिकर से जो सीरियल नंबर जो मिट गए हैं वो मैक्सिमम गैलेक्स और गीगाबाइट का है, ठीक है। एक ये दो पॉइंट हो गए, ठीक है। और थर्ड पॉइंट ये है कि सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब आप कार्ड खरीद रहे हो तो उसका बिल बिल बॉक्स नया हो कोई इशू नहीं है, लेकिन बिल होना जरूरी है, वो थोड़ा देख लेना, बिल आपको इंपॉर्टेंट है। और अगर अगर आप जोटेक का Graphics card खरीद रहे हैं तो भाई देख लेना कि वो जो ईमेल जो ऑनलाइन रजिस्टर्ड किया है कि नहीं। अगर रजिस्टर्ड नहीं भी किया है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको आप पूछ लेना रजिस्टर्ड, अगर वो मतलब मान लीजिए कि आ, वो बोलते हैं फाइव इयर्स वारंटी है, ऑनलाइन रजिस्टर्ड है, अगर ऐसा बोलता है तब उसको बोलना ठीक है, जिस जिस ईमेल से आपने रजिस्टर्ड किया है वही वही ईमेल से मुझे आ, मुझे क्या बोलते हैं, मुझे वो ईमेल फॉरवर्ड करो। स्क्रीनशॉट से मत भरोसा करना, ठीक है। स्क्रीनशॉट भी काफ़ी लोग एडिट करते हैं, फेक स्क्रीनशॉट बनाते हैं ईमेल का कि देखो मैं ये उस ईमेल का मैंने स्क्रीनशॉट लेके रखा है जो ऑनलाइन रजिस्टर्ड किया हुआ है। तो उन लोग क्या करते हैं, कोई कोई सेलर लोग क्या करते हैं, जो स्कैमर सेलर लोग होते हैं उन लोग फेक फेक बनाते हैं, तो उसको एडिट कर देते हैं वो सब करके। थोड़ी इस टाइप की चीज़ को थोड़ा ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो बाकी उसके बाकी बाकी आपने कोई दिक्कत की कोई सिर्फ बात नहीं, ठीक है। तो सॉरी थोड़ा आप लोगों को थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा लंबा बोल दिया, लेकिन क्या करूँ मैं आप लोग को थोड़ा, मैं आप लोग का थोड़ा मतलब सोच के, आप लोग के बारे में सोच के, क्योंकि मुझे पता है अभी Graphics card काफ़ी सेकेंड हैंड मार्केट में बिक रहे हैं, तो मुझे मैं सोचा कि आप लोगों को थोड़ा बताना चाहिए आप लोग के लिए, क्योंकि काफ़ी लोग स्कैम ना हो जाए, ठीक है। तो इस चलो स्टार्ट, चलो अब मैं स्टार्ट करता हूँ जो हमारे वेबसाइट में जो लिस्ट होंगे आज नहीं तो कल के अंदर लिस्ट हो जाएंगे। कुछ कुछ जो लिस्टिंग है, जो कोई कुछ Graphics card है सेकेंड हैंड जो मुझे ठीक ठाक लगे, ठीक है, तो जो अच्छी डील भी लगे और कुछ कुछ ठीक ठाक भी लगे, तो आप लोगों को बताना चाहता हूँ। तो चलो वीडियो को जरा स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करूंगा मैं आसूस रोग स्ट्रिक्स का है G T X ten seventy eight G B, Asus ROG Strix G T X ten seventy, और इसका प्राइस बता रहे हैं और सेलर क्लेम कर रहे हैं कि बहुत अच्छी कंडीशन में है, ऑसम कंडीशन में है, और इसका बिल बॉक्स नहीं है। आ, वैसे तो वारंटी में नहीं है तो बिल बॉक्स की कोई ज़रूरत भी नहीं पड़ेगा, क्या फ़र्क पड़ता है जो, जो वारंटी, जब कार्ड ही वारंटी में नहीं तो बिल और बॉक्स से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हाँ, काफ़ी लोग पूछते हैं हमें कि अगर जब बॉक्स नहीं तो तो शिप कैसा करेंगे। देखिए जो हमारे सेलर्स लोग हैं काफ़ी एक्सपर्ट लोग हैं, दिन में दिन में पचास साठ पैकेज उन लोग पैकेज कोरियर पैक करके भेजता है लोग, तो वो लोग करते का काफ़ी काफ़ी सालों से लोग ये सब का एक्सपर्ट हो गए लोग। तो आप पैकेजिंग के बारे में टेंशन की कोई बात नहीं रहेगा आप लोगों को, आपको टेंशन कोई लेने की जरूरत है, आप फ्री होकर आप बस आप कोरियर का आपका पैकेजिंग का वेट कीजिए, ठीक है। तो ये बेच रहे हैं Asus ROG G T X ten seventy eight G B twelve thousand rupees में, ठीक है। तो आसूस रोग स्ट्रिक्स है इसलिए मेरे ख्याल से थोड़ा सा महंगा है, लेकिन लेकिन वर्थ है ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ में, ठीक है। तो ये आप ले सकते हैं ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ में इसको चाहिए, ठीक है। उसके बाद है G T X G T S ten fifty T I सबका फेवरेट कार्ड, ठीक है, सबका फेवरेट कार्ड है। इसका Zotac G T X ten fifty T I बोल रहे छः हज़ार रुपये का पड़ेगा। गुड कंडीशन जोटेक का है, सिंगल फैन वाला, यही वाला, यही वाला मॉडल है, यही वाला मॉडल है, सेम है। ये मेरे पास तीन चार पड़े हैं, लेकिन मैं इसको बेच नहीं रहा हूँ। <laughs> ये जस्ट मैं एक लुक, मतलब लुक के लिए रखा हुआ, शो के लिए रखा हुआ है। हाँ, लेकिन ये है कि मैं कुछ कुछ कार्ड बेच देता हूँ जो मेरे लोकल में है, लोकली जो मेरे बायर होते हैं यहाँ पर। मैं एक्चुअली मैं मणिपुर में हूँ, मैं कोई मेट्रो सिटी में नहीं हूँ, तो यहाँ पर थोड़ा अच्छी मार्जिन में मैं सेल कर पाता हूँ यहाँ पर। तो यही मैं कहना बस जस्ट बता रहा था कि यही सिंगल फ़ैन वाला मॉडल है, ठीक है। जोटेक का टेन फिफ्टी टी आई है, इसका प्राइस बता रहे हैं छः हज़ार रुपये, और ये भी वारंटी में नहीं है, लेकिन आप हम लोग को देखो जो भी कार्ड वारंटी में हो या ना हो, आप लोग हम हमसे या website से ख़रीद रहे हैं ना, तो आपको बाय डिफ़ॉल्ट थ्री डेज़ का टेस्टिंग वारंटी मिलेगा, चाहे कार्ड वारंटी में हो या ना हो, ठीक है। कि, कि जो आपके पास प्रोडक्ट, जो, जो भी आपके पास प्रोडक्ट पहुंच रहा है, आप टेस्ट कर, टेस्ट कर लेंगे वर्किंग है कि नहीं, ठीक है। इसलिए आपको थ्री डेज़ का टेस्टिंग वारंटी मिलेगा, ठीक है। तो इसका प्राइस पड़ेगा छः हज़ार प्लस शिपिंग, शिपिंग आपको डेढ़ सौ से दो सौ रुपये का करीब लगेगा। तो ये आप, आप ले सकते हैं जिसको टेन फिफ्टी टी आई की जरूरत हो, या आपको छः हज़ार के आसपास का जिसका बजट है। ये सबसे तगड़ा कार्ड है G T S ten fifty T I, सबसे एवरग्रीन कार्ड, ठीक है, ये आप ले सकते हैं। उसके बाद अगला कार्ड है एसुस का है, R T X twenty sixty है, डुअल मॉडल, और वन ईयर ओल्ड है, टू इयर्स और वारंटी बाकी है। तो टू इयर्स और वारंटी बाकी है आसूस का R T X twenty sixty. इसका प्राइस है सत्रह हज़ार नौ सौ रुपये। तो ये मेरे ख्याल से ये भी अच्छी डील, इसका सत्रह अठारह हज़ार का बजट है। आप चाहे तो उन्नीस बीस हज़ार में सिक्सटीन सिक्सटी सुपर ले ले, या फिर आप सत्रह हज़ार नौ सौ में ट्वेंटी सिक्सटी ले ले, टू इयर्स वारंटी के साथ। भाई मैं होता तो सिक्सटीन सिक्सटी सुपर नहीं लेता अठारह उन्नीस हज़ार में, मैं दो साल की वारंटी में ही मैं भाई R T X twenty sixty उठाऊंगा भाई, ठीक है। बहुत बहुत फ़र्क है परफॉर्मेंस में सिक्सटीन सिक्सटी सुपर और R T X twenty sixty में। आप यूट्यूब में देख सकते हैं दोनों का कंपैरिजन, फिर आप बता, आप खुद ही डिसाइड कीजिए कौन सा वर्थ है लेना, ठीक है। उसके बाद है, आ, उसके बाद है थोड़ा बड़ा कार्ड है, R T X thirty eighty T I है, Inno three D I chill X four, इसका वन पॉइंट फाइव ईयर्स ओल्ड है। तो इसका मतलब मेरे ख्याल से 1.6 या 1.7, 1.7 ऐसे कुछ वारंटी होगा, 1.7 इयर्स, 1.7 या 1.6 हो सकता है। और ये बोल रहे हैं कि माइनिंग कार्ड बिल्कुल भी नहीं है, और गेमिंग खुद का किसी का पर्सनल Gaming pc किसी का Desktop का ही है, गेमिंग, गेमिंग यूज्ड हुआ है। और इसका प्राइस बता रहे हैं fifty six thousand plus shipping. Shipping ये शिपिंग इसका इसका शिपिंग थोड़ा ज़्यादा लगेगा क्योंकि ये बहुत बड़ा कार्ड है, तो मेरे ख्याल से इसका शिपिंग 300 के आसपास लगना चाहिए। तो ये आपको ले सकते हैं जिसका बजट फिफ्टी, फिफ्टी फाइव के आसपास हो, तो ये थर्टी एटी टी आई ले सकते हैं, ये भी अच्छी डील लगा मुझे। और इसके बाद है एसुस का टफ 3070 Ti है और ये भी सेम सेलर बता रहे कि ये भी बहुत अच्छी कंडीशन में है और सबसे बड़ी बात ये माइनिंग कार्ड भी नहीं है, इसको भी एक किसी बंदे का कार्ड है जो गेमिंग करता था, पर्सनल पीसी का है और जस्ट फाइव मंथ्स ओल्ड है, जस्ट फाइव मंथ्स ओल्ड है और ये आपको फोर्टी वन थाउजेंड में मिल जाएगा। तो ये मेरे ख्याल से अच्छी डील है यार। फाइव मंथ्स आसूस टफ का है और फाइव मंथ्स सिर्फ जस्ट फाइव मंथ्स ओल्ड है और माइनिंग कार्ड भी नहीं है, forty one thousand rupees including shipping में, ठीक है। तो ये मेरे ख्याल से अच्छी डील है, अब ये ले सकते हैं। इवन मैं खुद अपना थर्टी सेवेंटी टी आई कुछ दिन में बेचने वाला हूँ। मेरा खुद मेरा थर्टी सेवेंटी टी आई क्या होता है, आई गेम है, ट्रिपल फैन वाला जो टॉप मॉडल आता है। तो मैं, और मेरे ख्याल से दो या तीन में ऐसे कुछ महीना हुआ होगा, दो से तीन महीना कुछ ऐसे कुछ हुआ है, वो तीन चार, तीन से चार महीना, चार महीना भी नहीं होगा, तीन के महीने के आसपास होगा। तो मैं आप लोगों को बाद में बताऊंगा कितने में बेचूंगा। और ये भी मेरा खुद का ही कार्ड है और मैंने ब्रांड न्यू खरीदा था और माइनिंग कार्ड तो है ही नहीं भाई, तो ऑफकोर्स। चलो ठीक है, नहीं भाई नेक्स्ट डील की तरफ बढ़ते हैं। काफ़ी क्वेरीज आ रहे थे 570 का, चलो आप लोगों के लिए दिला दिया भाई 570 तो। लेकिन ये मुझे श्योर नहीं है कि सेलर के पास कितना पीस है, दो या तीन पीस हो सकता है शायद। तो अगर जिसको चाहिए इनकेस 1050 Ti, 570, ये सब काफ़ी डिमांड वाले Graphics card है और अच्छे बजट Graphics card है, मतलब इतने अच्छे, मतलब इतने कम प्राइस में और परफॉर्मेंस काफ़ी अपने एक्सपेक्ट से ज़्यादा अच्छा देते हैं लोग। तो ये 570 सफायर का R X five seventy four G B है और इसका भी सेम कंडीशन है, बॉक्स नहीं है, बॉक्स सॉरी बॉक्स अवेलेबल है बोला है और वारंटी नहीं है, लेकिन ठीक है वारंटी नहीं है। और इसका temperature max to max seventy, seventy, seventy two ऐसे हो जाता है। तो अगर देखो इतना ओल्ड कार्ड है, सेवेंटी टू, सेवेंटी, सेवेंटी टू जा रहा है लोड में, तो इतना बुरा नहीं, अच्छा ही कार्ड है, अच्छी कंडीशन में है। और इसका प्राइस बता रहा है seven thousand nine hundred including shipping में लाके। तो जिसका बजट, अगर जिसको फाइव सेवेंटी चाहिए और ये उठा सकता है five seven seven thousand nine hundred में, ओके ठीक ठाक प्राइस है, ठीक है। देखो आप लोग आ, मुझे काफ़ी कमेंट आएंगे कि भाई मेरे को तो सात हज़ार में मिल रहा है, सात हज़ार इत, इतना में मिल रहा है, साढ़े छः हज़ार में मिल रहा है फाइव सेवेंटी। देखो भाई आप जहाँ से मिल रहा है वहाँ से उठा लो, ठीक, कोई दिक्कत नहीं जहाँ सस्ता मिल रहा है। लेकिन काफ़ी लोग फिर रोते रोते आते हैं, भाई मेरे तो मेरा स्कैम हो गया, मैंने उसका पैसा भेजा था, मुझे अभी तक कार्ड नहीं मिला, ये वो रोना धोना करते हैं, ठीक है। तो देखो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि हर कोई स्कैमर हो, लेकिन अब मैं इतना बस बोलूँगा कि आप लोग जहाँ से भी ले रहे हो थोड़ा ध्यान से ले लीजिएगा, थोड़ा जेन्युइन पर्सन हो, जेन्युइन बंदा हो या जेन्युइन जगह हो, जेन्युइन प्लेटफॉर्म हो, कोई भी प्लेटफॉर्म ले रहे हो, चाहे फेसबुक प्लेटफॉर्म ले ले रहे हो, चाहे ओएलएक्स से ले रहे हो, चाहे हमारे ZouKart के वेबसाइट कहीं से ले रहे हो, बस थोड़ा देखना, ध्यान से देखना कि वो जेन्युइन है या ट्रस्टेड है कि नहीं, सबसे इंपॉर्टेंट वो बात है, ठीक है। और सिक्योरिटी है कि नहीं कि आप जहाँ पैसा पे कर रहे हो मतलब एडवांस में, तो वो, वो, वो प्लेटफॉर्म से सिक्योर है कि नहीं या ट्रस्टेड है कि नहीं। देखो ओएलएक्स तो, ओएलएक्स में तो भाई आप कभी मतलब आप आ, मतलब वो मत करना, एडवांस पे मत करना, ऑनलाइन मत खरीदना भाई, वहाँ तो आप आपने पे किया मतलब ख़त्म ख़त्म, टाटा बाय बाय हो जाएगा आपका, ठीक है। तो इसीलिए अगर आप ओएलएक्स से आप सेलर ढूंढो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप ओएलएक्स से जो फेस टू फेस वाले सेलर जो आप उनके पास जाके कार्ड को टेस्ट करके खरीद सको, ऐसे के लिए ओएलएक्स सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म है। और अगर आप ऑनलाइन ऑर्डर करना चाहते हो तो हाँ ZouKart.com मेरा ही website है, मैं अपनी website की तारीफ़ कर रहा हूँ। लेकिन क्या करूँ, तारीफ़ करने लायक है भाई इतना मतलब आप लोग के लिए इतना मेहनत करके आप लोग इतना अच्छा बनाया प्लेटफॉर्म कि आप लोग आँख बंद करके खरीद सकते हैं और हंड्रेड परसेंट स्कैम नहीं होगा। आज तक किसी का स्कैम नहीं हुआ है। इन केस इन केस अगर स्कैम होता है तो वो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम लोग अपने पॉकेट से, अपने साइड से हम कस्टमर को रिफंड करेंगे, वो हमारा रिस्पॉन्सिबिलिटी है। वैसे अभी आज तक तो हुआ नहीं है, तीन चार साल, तीन से चार साल मेरे website को बने हुए तीन से चार साल हो गए आज तक, तो अभी तक तो ऐसा कोई मेरे को कोई इशू फेस नहीं हुआ है, ठीक है। तो इसलिए कोई दिक्कत की जरूरत नहीं है और दिक्कत लेने की जरूरत नहीं है। तो ये था five seventy four G B seventy nine hundred rupees. अगर नेक्स्ट बढ़ते हैं, आसूस टफ है सिक्सटीन सिक्सटी सुपर, सिक्सटीन सिक्सटी सुपर है, ये है इसका आ, है बिल बॉक्स, बिल बॉक्स दोनों अवेलेबल है और बोल रहे हैं कि वन पॉइंट फाइव ईयर्स वारंटी बाकी भी है, ठीक है। बिल बॉक्स भी available, one point five years warranty बाकी है, अच्छी कंडीशन में है और इसका प्राइस बता रहे हैं फोर्टीन थाउजेंड शिपिंग मिला के, तो वो अच्छी प्राइस है, आसूस टफ है भाई। और sixteen sixty super fourteen thousand shipping मिला के, तो मेरे ख्याल से अच्छी डील है, आप ये ले सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट डील है एम एस आई वेंटस का सिक्सटीन सिक्सटी सुपर, और इसका भी बिल बॉक्स है और इसका भी कोइंसिडेंस इसका भी सेम है, वन पॉइंट फाइव ईयर्स वारंटी बाकी है और इसका भी सेम प्राइस है फोर्टीन थाउजेंड। ये सेम सेलर है क्या, एक बार मैं चेक कर लेता हूँ क्योंकि दोनों का सेम कंडीशन है। हाँ ये सेम सेलर है, इसीलिए मेरे ख्याल से एक ही टाइम में खरीदा है। तो एम एस आई का Ventus sixteen sixty super bill box available, one point five years warranty बाकी, इसका भी सेम प्राइस फोर्टीन थाउजेंड शिपिंग मिला के। तो आपके ऊपर चॉइस है, आप आसूस को भी जाना चाहते हैं ब्रांड में या एम एस आई वेंटस में, मेरे ख्याल से दोनों दोनों ही अच्छे ब्रांड है, आपको आप डिपेंड करता है आपका फेवरेट कौन सा है, तो कोई भी जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मैं होता तो भाई मेरे ख्याल से आसूस में जाता शायद, क्योंकि आसूस थोड़ा बेटर भी है और मतलब इस पर्टिकुलर इस, इस पर्टिकुलर इस दोनों कार्ड की बात कर रहा हूँ, तो मुझे क्या मैं आसूस में चॉइस करता और और मुझे ज़्यादा ट्रस्ट भी सर्विस सेंटर के मामले में या आर एम ए के आर एम ए के मामले में मेरे को आसूस पे ज़्यादा ट्रस्ट है, तो इसलिए मैं आसूस पे जाता। चलो नेक्स्ट बढ़ते हैं डील। एक कॉम्बो है प्रोसेसर, मदरबोर्ड और रैम का, और सिर्फ इसका प्राइस है सिर्फ पंद्रह हज़ार में। मुझे तो यार अच्छा लग रहा है, बहुत बहुत Tagdi डील लग रहा है। मैं खुद सोचा कि मैं ही खुद उठा लूँ उसको, ठीक है भाई, मैं खुद उठा लूँगा भाई, आप लोग उठा लो, पहले पहले बता रहा हूँ, ठीक है। ये है राइजन फाइव छत्तीस सौ, ठीक है, राइजन फाइव थर्टी सिक्स हंड्रेड, एक मतलब बहुत मतलब एवरग्रीन वो प्रोसेसर है, एक टाइम का रहा है। उसके बाद गैलेस का ए थ्री ट्वेंटी मदरबोर्ड है और उसके बाद है सोलह जी बी रैम। भाई ये तीनों का कॉम्बो का पंद्रह हज़ार में मिल रहा है, और क्या चाहिए भाई, मुझे तो बहुत बहुत तगड़ा डील लगा है। देख लो भाई, मैं आज के अंदर वेट करूंगा और किसी ने नहीं लिया तो मैं खुद खरीद लूंगा, क्योंकि मैं पहले चांस आप लोग को दे देता हूं, तो फिर आप लोग बोलेंगे नहीं भाई आप आपका ही प्लेटफॉर्म आपने ही खरीद लिया पहले ही, हम लोग को तो पहुंचाया भी नहीं, ठीक है। इसलिए आप मैं आज का वेट कर लेता हूँ, तो आप अगर आप लोग को कोई आज के अंदर कोई नहीं लेता है तो मैं कल खरीद, मैं खुद ही इस सेलर से खरीद लूँगा। और इस हाँ इसका एक चीज़ है, इसका वारंटी नहीं है, लेकिन इसका एट डेज टेस्टिंग वारंटी Seven to eight days testing warranty दे देगा। वैसे थ्री डेज़ टेस्टिंग वारंटी मिलता है, लेकिन सेलर को इतना कॉन्फिडेंस उसका अपने प्रोडक्ट पे इतना अच्छा कंडीशन में है कि बोला है कि मैं seven to eight days testing warranty दे दूँ, कोई दिक्कत की ऐसे कोई बात नहीं है। तो मेरे ख्याल से और ये सेलर अच्छा भी है, ट्रस्टेड भी है, फाइव स्टार रेटिंग वाला ट्रस्टेड है एक तरह से हमारे हमारे लिए। तो आप ले सकते हैं पंद्रह हज़ार में अच्छा कॉम्बो भाई, इससे अच्छा परफॉर्मेंस वाला मुझे लगता नहीं कोई मिलेगा। देखो ठीक है, और भले देखो इसमें भले वारंटी नहीं, लेकिन फिर भी पंद्रह हज़ार भी इतना कम प्राइस भी तो है भाई, देख लो। ठीक है, आप लोग की चॉइस है, देख लो मैं फिर से बोल रहा हूँ, आज नहीं आज नहीं बिका भाई किसी से तो मैं कल खरीद लूँगा, और जिसको भी खरीदना है वो मेरे को कमेंट सेक्शन में या व्हाट्सअप में मुझे कर सकते हैं, ठीक है। व्हाट्सअप व्हाट्सअप नया व्हाट्सअप नंबर दे दिया भाई मैंने, ठीक है, वहाँ वेबसाइट में वहाँ पर आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद है आ, इसके बाद है five eighty eight G eight G B M S I gaming X model, gaming X बहुत सुंदर मॉडल है, बहुत तगड़ा मॉडल है भाई, आप देख सकते हैं फोटो में। Five eighty eight G eight G B M S I gaming X, इसका प्राइस बता रहे हैं ten thousand five hundred rupees including shipping मिला के। तो टेन थाउजेंड फाइव, जिसका बजट टेन थाउजेंड के आसपास है, फाइव फाइव एटी सबसे अच्छा, five eighty eight G B सबसे अच्छा चॉइस है, आप ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है एक है एस एस डी, अगर इनकेस किसी को चाहिए तो ये नया एस एस डी है, लेकिन प्राइसिंग इतनी अच्छी है सेलर के पास, तो मैं सोचा कि आप लोगों को बता दूं। इनकेस अगर किसी को एस एस डी, अगर एस एस डी चाहिए, अगर इनकेस किसी के पीसी में अगर एस एस डी नहीं है एटलीस्ट सी ड्राइव के लिए, तो मैं इनको रिकमेंड करूंगा कि आप एस एस डी लगा लें यार, क्योंकि एस एस डी पे काफ़ी आपको मतलब नॉर्मल हार्ड ड्राइव जो यूज़ करते हैं उससे काफ़ी यार टेन टाइम बेटर फास्टर मतलब मिलता है परफॉर्मेंस आपको विंडोज़ बूट होने में या आपका एप्लीकेशन या सॉफ्टवेयर ओपन होने में, इस सब में काफ़ी फास्ट मिलेगा आपको। आ, ये एक्चुअली ये सिमट्रॉनिक्स ब्रांड का है और इसका इसका भी आपको थ्री इयर्स का वारंटी मिलता है सिमट्रॉनिक्स ब्रांड का। वन ट्वेंटी एट जी बी का प्राइस बता रहे हैं एट हंड्रेड रुपीज़ प्लस शिपिंग। ये मेरे ख्याल से आपको अमेजन फ्लिपकार्ट कहीं पे भी मेरे ख्याल से ये आपको ग्यारह सौ बारह सौ रुपये का मिलेगा मिनिमम, ठीक है। और उसके बाद है सिमट्रॉनिक्स का ही टू फिफ्टी सिक्स जी बी वाला अगर चाहिए तो बारह सौ रुपये प्लस शिपिंग। तो और ये मिलता है आपको टू, ये वाला आपको अमेजन फ्लिपकार्ट में आपको मेरे ख्याल से सत्रह सौ से अठारह सौ का मिलेगा, तो ये बारह सौ रुपये का दे रहा है। हाँ, शिपिंग इसका जरूर लगेगा अलग से, लेकिन शिपिंग कितना लगेगा सत्तर अस्सी रुपये, तो फिर भी स्टिल बहुत बहुत मतलब बहुत फ़र्क है आपको ऑनलाइन प्राइस और या हमारे सेलर के प्राइस है, ठीक है। अगर किसी को चाहिए तो आप ले सकते हैं, ठीक है। अब है पीसी, फुल पीसी बिल्ड है और इसका बता रहे हैं थ्री इयर्स की वारंटी भी है और सिर्फ पैंतीस हज़ार रुपये में है। और किसी को चाहिए तो बताइए, मैं आपको स्पेक स्पेक बता देता हूँ। आप फोटो चाहे तो इस पे ये फोटो भी देख सकते हैं। Ryzen five fifty six hundred G, ठीक है, और गीगाबाइट का B four fifty M D S three H motherboard, सोलह जी बी रैम, Two fifty six G B X P G N V M E S S D है। Tagdi बात है भाई एस एस डी तो होना ही चाहिए, जैसा मैं थोड़ी देर पहले बताया। One T B hard drive और six fifty watt P S U है आर जी बी वाला। और इसके बाद ये revolution zero five white cabinet है। लुक दिखने में बहुत लुक्स बहुत औसम लग रहा है। इसका पूरा बिल्ड का प्राइस है thirty five thousand rupees only और थ्री इयर्स का वारंटी के साथ। तो अगर इसका पैंतीस हज़ार के आसपास का है, ये ले सकते हैं। ये ये जो Ryzen five fifty six hundred G है, ये आई जी पी यू अब आपको इसमें Graphics card लगाने की जरूरत नहीं है डिस्प्ले के लिए, और इसमें आप गेम छोटा मोटा हल्का फुल्का गेम खेल सकते हैं। लो टू मीडियम सेटिंग में अच्छी मतलब अच्छे एफ पी एस आपको मिल जाएगा आपको, ठीक है, इस इस प्रोसेसर में भी। तो आपको इसमें Graphics card खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगा। तो इसका पैंतीस हज़ार में आपको किसी को आई जी पी यू सेटअप ढूंढ रहे हैं, पी सी बिल्ड देख रहे हैं, तो ये ले सकते हैं, ठीक है। इसके बाद लास्ट है, लास्ट स्पेक है, इसका प्राइस है आपको थर्टी थाउजेंड रुपीज़ में, और इसमें वन ईयर की वारंटी बाकी है अभी भी। और इसका स्पेक ये है I seven sixty seven hundred, I seven है sixty seven hundred six gen, और जैसे फोटो में देख पा रहे हैं। और ये मदरबोर्ड है गीगाबाइट का Z one seventy X, Z one seventy X, सोलह जी बी रैम, ठीक है, Tagdi बात है, सोलह सोलह जी। आजकल तो भाई मैं तो हमेशा बोलता कि भाई आजकल सोलह जी बी रैम एटलीस्ट खरीदो भाई, चाहे आप गेमिंग के लिए खरीद रहे हो, चाहे एडिटिंग के लिए खरीद रहे हो, या स्ट्रीमिंग के लिए खरीद रहे हो, एटलीस्ट सोलह जी बी रैम लेना भाई, ठीक है। और उसके बाद है two fifty six G B N V M E S S D, Tagdi बात है, one T B hard drive, six fifty watt P O C R G B वाला, S M P S fifty watt, six fifty watt, और एंटेक आर जी बी केस, ठीक है, और कूलर मास्टर का एयर कूलर। ये पूरा सिर्फ थर्टी थाउजेंड में दे रहा है भाई, वो भी आई सेवन सिक्स जेन का। और क्या चाहिए भाई, आप ले सकते हैं और अपने हिसाब से आप इसमें Graphics card भी ऐड कर सकते हैं, सब रेडी है, एस एम पी एस भी रेडी है, कोई भी Graphics card ऐड करेंगे कोई दिक्कत नहीं आएगा आपको। तो ये सब आज लिस्ट था। और आप बताइए मेरे को कि आज के पूरे डील से सबसे तगड़ी डील कौन सा लगा और आप किसको खरीदना है, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताएं। मैं कोशिश करता हूं कि जितने लोगों को रिप्लाई कर सकूं। और मैंने एक बंदा रख लिया है भाई, ठीक है, एक बंदा रख लिया है, उसका नंबर वेबसाइट में दिया है, आप उनको भी डायरेक्ट कर सकते हैं कॉन्टैक्ट, ठीक है। और होप आज का वीडियो भी आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। इसका अगर लगा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और जो नए बंदे हैं पहली बार देख रहे हैं या रोज़ देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो कर दो भाई यार, क्या लोगे भाई सब्सक्राइब करने का, ठीक है, करो कर दो भाई सब्सक्राइब। ओके चलो टाटा बाय बाय, जय हिंद।